बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं ijaz Ansari और आप देख रहे हैं ijaz Ansari food secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तुम पे तो आज हम एक गिलास दूध से इतनी मज़ेदार, इतनी रसीली और इतनी खूबसूरत मिठाई बनाएंगे कि आपका दिल खुश हो जाएगा। ये बर्फ़ी बनाना बिल्कुल भी मुश्किल नहीं है, मिनटों में बन जाती है। ख़ास बात यह है कि घर में पड़ी एक दो चीज़ों से आप इसको बना सकते हैं। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खूबसूरत सी कढ़ाई लेंगे और एक गिलास इसमें हम दूध का लेंगे। खुला दूध मिल जाए, डिब्बे वाला दूध मिल जाए, डजेंट मैटर, लेकिन होना वो प्योर चाहिए, पानी वाला नहीं होना चाहिए, ठीक है, फुल ऑफ क्रीम। चलें जी, अब हम यहाँ पे फ्लेम को लो टू मीडियम रखेंगे। बहुत ज़्यादा आपने दूध को बॉयल करके यहाँ पे खुश्क नहीं कर लेना, ठीक है। अब इसमें हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे टेस्ट के लिए। तो सबसे पहली जो चीज़ इसमें जाएगी वो है चीनी। चीनी आप अपने टेस्ट के हिसाब से ऐड कर सकते हैं। मैं इसमें दो से ढाई चम्मच ऐड कर देता हूँ, ठीक हो गया। और दूसरी और सबसे अहम चीज़ जो बर्फ़ी के अंदर टेस्ट के लिए होती है वो होती है इलायची। तीन मोटी मोटी सी मैंने हरी इलायची ऐड कर दी हैं, और अगर आपके पास छोटी हो तो आप चार से पाँच ऐड कर दीजिएगा, ठीक है। अब यहाँ पे आपने दूध को अच्छे से बॉयल कर लेना है ताकि इसके जर्म्स वगैरह जो हैं वो सब मर जाएं और साथ ही साथ बहुत अच्छे से इसका टेस्ट भी डेवलप हो जाए। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब चलते हैं थिकनेस की तरफ, ठीक है। तो यहाँ पे हमारे पास है डबल रोटी जो हर घर में अल्हम्दुलिल्लाह अवेलेबल होती है, आसानी से मार्केट से मिल जाती है। इसकी साइड्स को हमने रिमूव कर देना है, वो इसलिए क्योंकि इसकी साइड्स में ना ब्राउन कलर होता है जो हमें बिल्कुल भी नहीं चाहिए आज की Recipe में। उनको हमने रिमूव कर देना है और बाद में ऑफकोर्स उसके ब्रेड क्रम्स बन जाएंगे। हम बहुत से स्नैक्स बनाते रहते हैं, काम आ जाएगी। तो ये जो ब्रेड बाकी बची है इसको हम मज़ीद पीसेस में डिवाइड कर देंगे इस तरह से, ताकि हमें Recipe में आगे जाके आसानी हो। तो टोटल मैंने चार से पाँच जो है वो ब्रेड के पीसेस लिए हैं, ठीक हो गया। ये देखें जी, ये कुछ इस तरह से हो जाएंगे। और अब हमने क्या करना है, ब्लेंडर का एक जग लेना है, उसमें इसको हमने ऐड कर देना है। ये लें जी, अब आपने अच्छी तरह से इसको ब्लेंड करना है, ठीक है। बिल्कुल इसके ब्रेड क्रम्स बन जाने चाहिए। ये लें जी, इसके लिए आपको रेडीमेड ब्रेड क्रम्स नहीं यूज़ कर सकते, वो ड्राई होते हैं, खुश्क होते हैं, ये नरम वाले आपको चाहिए। अब हम इसको एक प्लेट में ऐड कर लेते हैं। अब यहाँ टेस्ट के लिए, मज़ीद खुशबू के लिए, मज़ीद क्रीमी टेक्सचर के लिए हम इसमें क्रीम ऐड कर देते हैं, एक से दो चम्मच। ये ऑप्शनल है, आपके घर में दूध की क्रीम, जो दूध के जो हम मलाई उतारते हैं वो अक्सर अवेलेबल होती है, तो वो आप इसमें यूज़ कर लीजिएगा। याद रखिएगा, दही की जो मलाई है वो आपने यूज़ नहीं करनी, ठीक है, वरना जो दूध है वो फट जाएगा। तो हमने दूध की जो मलाई है वो यूज़ की है, दो से तीन टेबल स्पून। थोड़ा सा दूध भी इसमें ऐड कर देते हैं। ऐसा हम इसलिए कर रहे हैं, ये जो ब्रेड क्रम्स के दाने हैं ना, ये नरम हो जाए, सॉफ्ट हो जाए, ठीक है। ये देखें बहुत आसानी से हो गए। अब चलते हैं कढ़ाई की तरफ। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब हम इसको इसमें ऐड कर देंगे। ये देखिए, अच्छे से प्लेटों को साफ़ किया करें, कोई भी चीज़ ज़ाया नहीं होनी चाहिए, इससे आपके रिज़्क में बरकत आती है। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया जनाब, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब किया करें। ये आपकी तरफ से प्यार होता है, मोहब्बत होती है, आपकी तरफ से हमें इनाम होता है। और अगर कर दिया है तो thank you so much.
अब आपने चम्मच हिलाते जाना है ताकि इसके जो लम्स हैं, इसकी जो यहाँ पे अच्छे से यानी कि मिक्स हो, इसमें स्मूथनेस आ जानी चाहिए। तो ये देखिए बहुत आसानी से हो गया। इन केस अगर ना हो तो आप मैशर से भी कर सकते हैं। अब आपने यहाँ पे इसको पकाते जाना है, पकाते जाना है, यहाँ तक कि इसमें इस लेवल की थिकनेस आ जाए। जो ब्रेड क्रम्स है वो फूल जाते हैं, जिससे जो है हमें एक स्मूथनेस सी मिलती है। ये देखें आप, हमने इसको काफ़ी हद तक माशाल्लाह से ड्राई कर लिया। अब बहुत ही अहम स्टेप कि इसको आपने फर्म कैसे करना है, शेप में कैसे लाना है। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खूबसूरत सी कोई ट्रे ले लें, कोई कटोरी ले लें, जो भी आपके पास अवेलेबल हो, उसको आपने हल्का सा ग्रीस कर लेना है मक्खनी ऑयल से। फिर आपने इसमें इसको ऐड कर देना है। अभी ये सॉफ्ट है, लेकिन जब आप इसको शेप दे लेंगे, अच्छा खूबसूरती का ध्यान हमेशा रखा जाता है, ठीक है। उसके लिए इसके ऊपर हम कुछ ड्राई फ्रूट्स इस तरह से ऐड कर देंगे। उसके बाद आपने दबा देना ताकि फिक्स हो जाए। फिर आपने इसको स्टे देना है। अगर रूम टेम्परेचर है तो चार से छः घंटे, फ्रिज है तो उसमें एक घंटा दो घंटे इसमें को रखें, ये सेट हो जाती है। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमत नेमत और बरकत जो हमारा तो हमारा मैं तो प्यार दोस्तों। इसी तरह बर्फ़ी की Recipe के लिए, sweets की रेसिपीज़ के लिए, मिल्क की रेसिपीज़ के लिए, यमी एंड टेस्टी रेसिपीज़ के लिए, क्विक एंड ईजी रेसिपीज़ के लिए ijaz Ansari food secrets के चैनल के वीडियो सेक्शन में जाइए। दुआ में रखिए तक। अल्लाह हाफिज़।